Hello friends, good evening. ठंड में अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि उनके तुलसी का पौधा मुरझा जाता है और पौधे की केयर किस तरीके से करें कि ताकि तुलसी हरी भरी रहे ठंड में भी। फ्रेंड्स, आज के इस Video में हम कुछ ऐसे केयर टिप्स के बारे में और कुछ ऐसे फर्टिलाइज़र के बारे में डिस्कस करेंगे जिससे आपके तुलसी का पौधा ठंड में हरा भरा रहेगा। फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में तुलसी के पौधे की विशेष देखभाल की ज़रूरत पड़ती है। कुछ खास तरीके अपनाकर तुलसी को सूखने से हम बचा सकते हैं और इसे सुरक्षित रख सकते हैं। तुलसी को सर्द हवा और कोहरे से बचाना चाहिए। जब तेज़ ठंड शुरू हो जाए तो तुलसी का गमला यथासंभव खुले से हटा करके आप घर के अंदर रख सकते हैं। तुलसी को शीतलहर से बचाने के लिए एक भारी चुनरी भी उड़ाई जा सकती है। कुछ शॉल की तरह आप ऊपर से यदि ढक देंगे तो इससे तुलसी के पौधे पर बहुत ज़्यादा ठंड की मार नहीं पड़ेगी। इस उपाय से तुलसी का पौधा ठंड के कारण नहीं कुम्हलाएगा। ठंड के मौसम में तुलसी के नीचे सुबह शाम दीपक जलाने से भी जलते हुए दीपक की गर्मी से तुलसी का पौधा ठंड से बचेगा। ठंड में तुलसी के पौधे में ठंडा पानी नहीं बल्कि हल्का गुनगुना पानी डालना चाहिए। वैसे ठंड में फ्रेंड्स आप थोड़ा कम ही पानी का इस्तेमाल करें। जिनके घरों में सुबह तुलसी में जल देने की आदत है वो छोटे कंटेनर यानी छोटी सी लोटकी का इस्तेमाल करें, ना कि बड़े लोटके में पानी डालें। सर्दी गर्मियों तुलसी के पौधे को नमी चाहिए होती है, मगर अधिक नमी के कारण यह खराब हो सकता है, इसलिए रोज़ जल चढ़ाने की जगह जब पौधे की मिट्टी सूखने लगे तब जल चढ़ाएँ। इसके साथ ही मिट्टी की गुड़ाई भी कर दें ताकि तुलसी के पौधे को उचित ऑक्सीजन मिलती रहे। तो सबसे पहली जो टिप्स है वो ये है कि तुलसी के पौधे में हर एक 10 से 15 दिनों में आप गुड़ाई किया करें। आप देख रहे हैं ये मेरे तुलसी का पौधा है, ये बहुत ही स्वस्थ है और काफ़ी बड़ा हो गया था, इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो गई थी, लेकिन अभी ठंड में ऊपर से कट कर दिया है मैंने और जहाँ से कट किया है वहाँ से नई नई शूट्स आने लगी हैं, नई ब्रांचेस निकलने लगी हैं। तो आपके भी तुलसी का पौधा यदि अनायास ही बहुत बड़ा हो रहा है तो उसे कट करके पहले आप शेप में ले आइए। जहाँ से आप कट करेंगे उस जगह पे हल्दी या एलोवेरा लगा दीजिए ताकि वहाँ से डाईबैक की प्रॉब्लम ना हो, सूखे नहीं और वहाँ से नई ब्रांचेस निकलने लगे। फ्रेंड्स, तुलसी को ज़्यादा सर्द जगह पे ना रखें, सनलाइट भी बहुत ज़रूरी है तुलसी जी के प्लांट में। फ्रेंड्स, ये है सरसों की खली।
मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र ये तुलसी के पौधे पर बहुत ही अच्छा काम करता है और इसे आप एक बार पाउडर बना करके रख लीजिए। इसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और जितने भी लीफी प्लांट्स होते हैं उन्हें नाइट्रोजन वाले खाद जो होते हैं वो ज़रूर देना चाहिए। आप एक चम्मच सरसों की खली को इसके किनारे पर छिड़क दीजिए। आप इसे लिक्विड फर्टिलाइज़र बना करके भी दे सकते हैं। इससे आपका पौधा काफ़ी हरा भरा रहेगा और ये एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जो आपके पौधे पर कंप्लीट ग्रोथ ले आएगा। सरसों की खली क्या है और किस तरीके से ये हमारे प्लांट्स पर काम करता है, इस पर एक कंप्लीट Video मेरे चैनल पर है, आप जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये है काउ मैन्योर कंपोस्टी, यानी कि सड़े हुए गोबर की खाद को आप दो तीन दिनों तक पानी में भिगो दीजिए और फिर इसके पानी में आप नॉर्मल वाटर मिला करके और इस पानी को आप अपने तुलसी के पौधे पर दे दिया करें। फ्रेंड्स, इसमें फास्फोरस, पोटेशियम और नाइट्रोजन ये तीनों चीज़ें मिलेंगी जो तुलसी को बढ़ने में, उसके रूट्स के डेवलपमेंट में और नई ब्रांचेज आने में हेल्प करेंगी। मैं बहुत थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ क्योंकि आप देख रहे हैं मिट्टी गीली है और ज़्यादा पानी डालने से ये बहुत ही सौगी हो जाएगी। फ्रेंड्स, सरसों की खली और ये जो गोबर की खाद है ये आपके तुलसी के पौधे को ठंड में भी सूखने नहीं देगा। आप इन दोनों खाद का इस्तेमाल करें। मैं इन्हीं दोनों खाद का इस्तेमाल करती हूँ। आप देखिए ये कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है और ये काफ़ी बुशी हो जाएगा थोड़े दिनों में। जहाँ से मैंने कट किया है वहाँ से नई ब्रांचेस भी आ रही हैं। यदि आपको भी तुलसी के सूख जाने की समस्या है तो आप इन दोनों खाद का इस्तेमाल करें और बाकी जो केयर टिप्स मैंने आपको बताया है उन पर भी आप ध्यान दें। तुलसी को ऐसी जगह पे रखें जहाँ थोड़ी सनलाइट आती हो, वाटरिंग का ध्यान रखें और टाइम टू टाइम प्रूनिंग भी किया करें। यदि बहुत ज़्यादा तुलसी बड़ी हो गई हैं और उस पर मंजरी लग रही है तो उन मंजरियों को तोड़ करके आप इनके गमले में यदि ऐसे ही बिछा दोगे तो धीरे-धीरे वो जर्मिनेट हो जाते हैं और नए प्लांट्स बनने लगते हैं। इसी तरीके से मेरा ये इधर वाला प्लांट मंजरी से ही तैयार हुआ है। तुलसी की केयर करना ठंड में बहुत आसान है। इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो तुलसी का पौधा कभी भी ठंड में नहीं सूखेगा, ना पत्तियां पीली पड़ेंगी। बहुत लोग ऐसी शिकायत करते हैं कि उनके तुलसी के प्लांट में पत्तियां जो हैं वो झड़ जाती हैं ठंड में। इन खाद का इस्तेमाल कीजिए, ये सारी प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। Thank you friends.